नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कारकोल एक बार फिर आपके सामने लेके आया हूँ लेटेस्ट अपडेट जो कि आगामी इंटरव्यूज और डिफरेंट प्रकार के कंपटीशन एग्जामिनेशंस में आपके काफ़ी हेल्पफुल ये टॉपिक रहने वाला है। इस प्रकार के टॉपिक्स से काफ़ी एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस में यहाँ पे पूछे जाते हैं। अगर बात करें दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे पुल के निर्माण कार्य में काफ़ी यहाँ पे रफ्तार देखने को मिली। अगर मैं बात करूँ इसके बारे में तो ये चिनाब नदी के ऊपर बन रहा एक एफिल टावर से भी 35 मीटर ऊंचा होगा, जो कि अगस्त 2022 तक इसका काम पूरा हो जाएगा। ये आप लोग मेन स्क्रीन पे यहाँ पे देख भी पा रहे होंगे, यहाँ पे ये एफिल टावर की से भी कंपैरिजन में 35 मीटर ऊंचा है। उसके बाद में यहाँ पे भी आप वो लोग यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये अपने पास में वो टावर है जो कि रेलवे के रूप में यहाँ पे चिनाब नदी पे बनाया गया है। ये आपकी चिनाब नदी है नीचे। नेक्स्ट अगर बात करें तो जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी के ऊपर बन रहे दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे पुल के निर्माण कार्य यहाँ पे किया जा रहा है। अगस्त 2022 में पुल बनकर यहाँ पे तैयार हो जाएगा, जिससे 2020 के अंत तक इसे पूरे होने की उम्मीद यहाँ पे जताई जा रही है। दरअसल कोरोना का के कारण यहाँ पे लॉकडाउन के कारण पुल का निर्माण जो है काफ़ी प्रभावित रहा, जिससे इसमें काफ़ी लेट देखने को मिला। आगे अगर बात करें तो इससे पुल का निर्माण अब दो साल से देरी से होगा, यानी दो साल इसमें काफ़ी लेट लगेगा। यह पुल रियासी जिले के में बक्कल और कोड़ी के बीच में यह पुल बनाया जा रहा है। मैं आपको वापस रिपीट कर देता हूं, ये पुल जो है रियासी जिले में बक्कल और कोड़ी गांव के मध्य बनाया जा रहा है। इस ब्रिज का सबसे ऊंचा खंभा की बात करें तो 340 मीटर ऊंचा है। खास बात यह है कि ये 111 किलोमीटर लंबे कटरा से बनिहाल मार्ग पर रेल ब्रिज बनने से कश्मीर रेल मार्ग के जरिए देश से जुड़ जाएगा। अभी यह बनिहाल बारामूला के बीच में रेलवे लाइन है, लेकिन कटरा बनिहाल के बीच में कोई रेलवे ट्रैक यानी कोई भी रेलवे सुविधा यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे ब्रिज 324 मीटर ऊंचे एफिल टावर से भी 35 मीटर ऊंचा यहाँ पे होगा, यानी कि एफिल टावर जो है फ्रांस का, उससे भी ये 35 मीटर ऊंचा यहाँ पे बनाया जाएगा, जो कि रेलवे ब्रिज के रूप में यहाँ पे चेनाब नदी के ऊपर बनाया जा रहा है भारत सरकार के द्वारा। अभी फ्रांस की यह नदी सॉरी फ्रांस की तरह नदी के ऊपर दुनिया का सबसे ऊंचा ब्रिज यहाँ पे बना हुआ है, अगर दुनिया की बात करें तो। अभी इसके बाद में यहाँ पे ये दुनिया का सबसे ऊंचा टावर होगा, जो कि 35 मीटर ऊंचा एफिल टावर से है। अगर कुछ रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन की बात करूँ तो इसकी टोटल ऊंचाई की अगर बात करूँ इस ब्रिज की तो ये तीन सौ उनसठ यानी कि तीन थ्री फिफ्टी नाइन इसकी टोटल हाईएस्ट हाइट है। उसके बाद में 1.3 किलोमीटर ये लंबा है, इसकी लंबाई 1.3 किलोमीटर है। 17 केबल्स के ऊपर ये टिका होगा। 15 इंस्टीट्यूशनल रिमांड्स में रेलवे की यहाँ पे मदद कर रहे हैं। उसके बाद में 29 जो है हज़ार मैट्रिक टन इस्पात का इस्तेमाल इसमें पुल बनाने में लिया जाएगा, जो कि चेनाब नदी पे बनाया जा रहा है। दो सौ छियासठ किलोमीटर प्रति घंटा रफ्तार हवा का सामना ये कर सकेगा, यानी दो सौ छियासठ किलोमीटर प्रति घंटे से अगर हवा भी चलेगी तो उसमें ये स्लोप यानी कि जो आपका पुल है ये गिरने के चांसेस यहाँ पे नहीं रहेंगे, ऐसा यहाँ पे सूत्रों के अनुसार बताया जा रहा है। तो इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन हर कॉम्पिटिशन एग्जाम्स में किसी ना किसी रूप में एमसीक्यू बेस्ड में आपसे पूछी जाती है। सबसे पहला क्वेश्चन की एमसीक्यू बात करें तो यहाँ पे बन सकता है कि कौन सी नदी पे दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे ब्रिज यहाँ पे बनाया जा रहा है। तो मैं आपको बता दूं वो जो नदी है वो चेनाब नदी है जो कि जम्मू कश्मीर में यहाँ पे है। उसके बाद में आपसे पूछा जाता है कि टोटल इसकी हाइट कितनी है, तो आप बता सकते हो 359 इसकी टोटल हाइट है। लेंथ की बात करें तो यहाँ पे 1.3 किलोमीटर इसकी लेंथ है। अगर दुनिया की एम्फिल टावर जो फ्रांस में स्थित है उससे ये कितना हाइट पे है, यहाँ पे 35 मीटर जो है उससे ऊंचा है। एफिल टावर के बाद में दुनिया का सबसे ऊंचा ब्रिज की अगर बात करें तो अपना ये चेनाब नदी पे बनने वाला रेलवे ब्रिज होगा। उसके बाद में अगर थोड़े और एमसीक्यू की बात करें तो यहाँ पे पूछा जा सकता है कि ये किसके मध्य बनाया जा रहा है, तो आपको बता दूं मैं ये कटरा बनीहाल के बीच में यहाँ पे बनाया जाएगा। उसके बाद में इसकी टोटल मीटर ऊंची देखें तो 324 होगी। उसके बाद में कुछ एमसीक्यूज और बात करें तो यहाँ पे इसका जो जो एरिया है बनाने का वो अपने पास में रियासी जिले के बक्कल और कोड़ी गांव के बीच में ये पुल बनाया जा रहा है जो कि रेलवे ब्रिज के रूप में यहाँ पे काम होगा। अगर बात करें इसमें थोड़ी और इंफॉर्मेशन की तो यहाँ पे आपको बता दूं कि ये रेलवे पुल जो है वो जम्मू कश्मीर के चेनाब नदी पे बनाया जा रहा है। तो ये अपने पास में थी आज की डिस्कस, जिसमें एक लेटेस्ट करंट टॉपिक जो मैंने कंपटीशन हिसाब से आपको डिस्कस करने की कोशिश की। इस प्रकार के क्वेश्चन जो हैं आगामी डिफरेंट प्रकार के स्टेट जो इंटरव्यूज़ हैं या स्टेट की जो सर्विसेज हैं या फिर कह सकते हो सेंट्रल सर्विसेज के लिए जो कॉम्पिटिशन एग्जाम्स के रूप में यहाँ पे करंट अफेयर आपको देखने को मिलता है। इस प्रकार के क्वेश्चन नॉर्मली आप लोगों को करंट के रूप में देखने को आपको मिल सकते हैं। ये ये टॉपिक्स जो है मैंने आपको इसी पर्पज से लिया है ताकि आपके कॉम्पिटिशन एग्जामिनेशन भी, भी आप एक बेटर स्कोप यहाँ पे जमा पाओ। तो ये अपने पास में थी आज की डिस्कस जो मैंने आपको इस वीडियोस के माध्यम से की। मैं आशा करूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ इसी प्रकार के वीडियोस पाने के लिए आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और दिए गए बटन्स को, बेल आइकन्स को भी दबा सकते हैं। अगर किसी प्रकार का कंफ्यूजन क्वेरीज आपके माइंड्स में तो दिए गए कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछ भी सकते हैं। Thank you.